सबसे पहले जफर इस्लाम साहब आपसे शुरुआत करते हुए, यह इतना बड़ा फैसला Babul Supriyo की ओर से क्यों लिया गया?
देखिए, ये उनका व्यक्तिगत फैसला है। मुझे इनके उसकी पूरी जानकारी जैसे अभी आपको मिली है, मुझे अभी आपके चैनल पे पता चला। ये बात हकीकत है कि कुछ दिन से वो इस बात के बारे में चिंता कर रहे थे कि क्या उनको पॉलिटिक्स में रहे या अपने जो प्रोफेशन, जो संगीत का प्रोफेशन है, पहले भी उन्होंने ट्वीट करके कहा था कि संगीत के बारे में ज़्यादा उन्होंने कई बार चर्चा की अपने ट्वीट के बारे में। और जाहिर है एक संगीतकार है, संगीत गाना गाते हैं, उनमें उनकी रुचि है, उसमें उनकी एक अपनी शोहरत है, उनकी एक, उनकी एक विजिबिलिटी है और लोग उनको जानते हैं उसके बा, उसके बारे में।
मंत्री पद से तो इसका लेना देना नहीं है।
मैं नहीं, मैं आपको वही बता रहा हूँ कि मैं खुद मुंबई का हूँ, मुझे मालूम है कि उनकी लोकप्रियता है वहाँ पर, इस, इस संगीत की वजह से लोग जानते हैं।
हम्म।
तो इसलिए आज अगर उन्होंने ऐसा सोचा कि शायद उनको राजनीति में जो करना चाहते थे वो उन्होंने किया है, आगे भी उनकी करने की जो इच्छा है वो करते रहेंगे, लेकिन पूरे राजनीति में रहने के कारण उनको, मुझे अच्छी तरह से वाकफियत है कि कई ऐसे असाइनमेंट वो छोड़ देना पड़ता था, इसलिए कि वो मंत्री थे और उनके जो पहली रुचि जो संगीत है उसको उसमें कई बार उनको देखना।
हम्म। ये बातें तो उनको पहले से भी पता होंगी। हम सबने देखा टॉलीगंज में जब वो विधायकी के लिए चुनाव लड़ रहे थे, उस समय मैंने देखा कि वो कितने जोश से भरे हुए हैं, अपनी फ्यूचर प्लानिंग पॉलिटिक्स को लेकर वो लगातार डिस्कशन कर रहे थे, लेकिन अचानक से इस वजह से पॉलिटिक्स को अलविदा कह देना ये इतना आसान नहीं है जितनी आसानी से जफर साहब आप बताना चाहते हैं।
बिल्कुल, तो आज मैं वही
मोनोजीत मंडल, एक आपको कमेंट, राजनीति से संन्यास का ऐलान।
नहीं, मैं सिर्फ मैं एक चीज बताना चाहता हूँ और देखिए।
मैं मैं आ रही हूं जफर साहब, एक बार आपकी विरोधी पार्टी भी बोल ले जरा, बोलिए मोनोजीत मंडल, क्या वजह दिखाई दे रही है?
नहीं देखिए ये ये हम जाफर साहब जी बहुत कोशिश किया है उनको डिफेंड करने के लिए, लेकिन सबको अभी पता चल गया कि बाबुल जी अगर राजनीति वो छोड़ रहे तो क्यों छोड़ रहे हैं। उनको बिल्कुल एक जिस तरह से अनसेरेमोनियसली उनको मंत्री पद से हटाया गया, मुझे लगता है सीधा सीधा यही एक कारण है। अदरवाइज जो एमपी थे, जो you know incidentally he was fighting for the constituency where I am at the moment, Tollygunge से मैं हूँ, वहीं से वो फाइट कर रहे थे। जो मंत्री थे, जो दो टाइम के एमपी थे, वो अगर विधानसभा में लड़ने के लिए तैयार हो गए थे, राजी हो गए थे, इसका मतलब उनके वो राजनीति में रहना चाहते थे। और मुझे लगता है अभी भी वो रहना चाहते हैं। और ये इसका कारण है अभिमान, ये खूब स्वाभाविक है। आपको ये भी पता नहीं है ये बंगाल में क्या क्या हो रहा है। सौमित्र खान से कितने सारे लोग नाखू से काल चिट्ठी लिख के दिलीप दिलीप घोष को, लेकिन ये उनका अंदरूनी मामला है, हम इसमें बात नहीं करना चाहते।
हाँ, उनके अंदरूनी मामले पे आप तो खुश है ना, लेकिन
लेकिन BJP को BJP को नहीं, बिल्कुल खुश नहीं है, बिल्कुल खुश नहीं है, क्योंकि वो चुने गिने लोगों से ये बहुत एरोगेंट से, मेरे से बहुत पर्सनल मामला था, टीवी पे कभी मेरे से बात नहीं करना चाहते थे क्योंकि मैं एक समर्थक हूँ और कुछ भी हो मुझे मुझे मानना ही नहीं था, लेकिन फिर भी मैं जानता हूँ और चाहता हूँ कि वो पॉलिटिक्स में चुने गिने अच्छे लोगों से एक है।
ठीक है,
एरोगेंट थे ये अलग मामला है, लेकिन अच्छे लोगों से एक है, उनको पॉलिटिक्स में रहना चाहिए, चाहे BJP में हो और दूसरा पार्टी में हो।
इसमें बहुत सारी और बातों का जिक्र जफर साहब किया गया है। जल्दी से दो चार लाइन और पढ़ते हुए फिर आपका कमेंट लेने के बाद बाकी मेहमानों के पास जाऊंगी। उन्होंने लिखा है, एक और बात, चुनाव से पहले राज्य नेतृत्व के साथ कुछ मुद्दे थे, ये हो सकता है, लेकिन उनमें से कुछ सार्वजनिक रूप से आ रहे थे। कहीं ना कहीं मैं इसके लिए जिम्मेदार हूं, फिर से कहीं और नेता भी जिम्मेदार हैं। हालांकि मैं नहीं जाना चाह, जानना चाहता कि इसके लिए कौन जिम्मेदार है, लेकिन पार्टी की असहमति और वरिष्ठ नेताओं की असहमति से नुकसान हो रहा था। ये खुद की पार्टी में वो बता रहे हैं कि पार्टी की असहमति और वरिष्ठ नेताओं की असहमति से नुकसान हो रहा था। ग्राउंड जीरो में भी पार्टी कार्यकर्ताओं के हौसले को किसी भी तरह की मदद नहीं कर रहा था। कोई रॉकेट साइंस ज्ञान की आवश्यकता नहीं थी। ये तो सीधे सीधे उनके लिखने से यही लग रहा है कि BJP के भीतर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा था, कुछ लोगों की चल रही थी, इनकी नहीं सुनी जा रही थी, इस वजह से उनकी ओर से फैसला लिया गया। जफर साहब,
देखिए देखिए चित्रा जी, ये कहना मेरे ख्याल से उचित नहीं होगा कि उनका चल रहा था नहीं चल रहा था। वो एक हमारे वेस्ट बंगाल के सीनियर लीडर थे।
अरे उन्होंने लिखा है खुद से।
<clears throat> नहीं नहीं, वही कह रहा हूं कि एक, वो एक सीनियर लीडर थे, उनको जितना मान सम्मान BJP ने दिया है वो आपको ही पता है कि वो मंत्री थे, पहली बार इलेक्शन में जीत कर आया, मंत्री बने, बहुत मान सम्मान मिला, हर जगह उनको आगे रखा जाता था। लेकिन इलेक्शन के समय कभी हो सकता है कि बहुत सारे लोग इलेक्शन में इन्वॉल्व होते हैं, वैसे उनके लिए पूरा मैदान रहता था इलेक्शन से पहले, सिर्फ Babul Supriyo जी ही ज्यादातर एक्टिवली पार्टिसिपेट करते थे, सारे पार्टी के प्रोग्राम में लीड करते थे।
हम्म।
लेकिन इलेक्शन के समय हो सकता है जिनको उन, उनमें लगा होगा, उसमें तो मैं भी इलेक्शन के समय वहां कैंपेन कर रहा था।
हम्म। हम्म।
इसका यह मतलब नहीं कि हम बाहर से गए हुए कैंपेन करने वाले लोग वहां के लोकल हो गए। वो इलेक्शन के समय सभी लोग जाते हैं, लेकिन वो जाहिर है वहां के बहुत ही पॉपुलर लीडर हैं और
अगर मौजूदा BJP का एमपी, सर आप जो बात बता रहे हैं, देखिए ये इतना आसान मुझे पता है जफर साहब आपके लिए ये मुश्किल भरी घड़ी है कि अगर 2024 इलेक्शन के पहले उनके पास ये भी ऑप्शन था, उनके पास ये भी ऑप्शन था कि 24 का वो चुनाव नहीं लड़ते, लेकिन 24 के ठीक चुनाव के तीन साल पहले अगर वो इस तरह का ऐलान कर रहे हैं और यहां पर ठीकरा फोड़ रहे हैं, BJP की अंदरूनी राजनीति की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं रॉकेट साइंस नहीं था, तो इसका मतलब सीधा सीधा यही हुआ ना कि BJP बंगाल में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा था।
वही मुश्किल के नहीं। देखिए मैं इसका एक जवाब देता हूं, मैं इसका एक, एक, एक मैं इसका जवाब देता हूं, बहुत।